धरा ने कहा, सर, मैंने ऋषभ से बोला था कि वो भी अंदर मेरे साथ आ जाए, लेकिन वो नहीं माना। तभी मिहिर ने उस गिफ्ट में से एक वॉच उठाई और उसे धरा को देते हुए कहा हाँ ये लो, ऋषभ को ये वॉच दे देना और बोलना कि मैंने उसे क्रिसमस का गिफ्ट दिया है। धरा ने मिहिर के हाथ से वो घड़ी ली और मिहिर को thank you बोलकर धरा सीधे गेट से बाहर निकल कर आई और मिहिर अपने सभी मैनेजर्स के साथ बैठकर बातें करने लगा। धरा तुरंत रेस्टोरेंट से बाहर निकली और इधर उधर ऋषभ को ढूँढने लगी। पहले तो ऋषभ धरा को कहीं भी नज़र नहीं आया। धरा ने इधर उधर देखते हुए धीमी आवाज़ में कहा, ये ऋषभ कहाँ चला गया? कहीं नज़र ही नहीं आ रहा। एक काम करती हूँ, कॉल कर लेती हूँ। धरा ने तुरंत अपना मोबाइल फ़ोन निकाला और वो ऋषभ को कॉल करने लगी। ऋषभ ने तुरंत धरा का कॉल पिकअप किया। धरा ने कहा, हेलो, कहाँ हो तुम? ऋषभ ने कहा, मैम, मैं तो आपके पीछे खड़ा हूँ। उसने ऋषभ की बात सुनी और तुरंत पीछे मुड़ी। ऋषभ ने मुस्कुराते हुए कॉल डिस्कनेक्ट किया और मोबाइल फ़ोन अपनी जेब में रख लिया। वो ऋषभ के पास आई और बोली, मैं इतनी देर से तुम्हें ढूंढ रही हूँ, कहाँ थे तुम? ऋषभ ने कहा, अभी अभी तो आप आई हैं मैम, मैं तो यहीं पर था, कहीं गया ही नहीं। धरा ने ऋषभ का हाथ पकड़ा और कहा, चलो अब चलते हैं, बहुत ठंड हो रही है और तुम मुझे मैम कहना बंद करो। ऋषभ ने मुस्कुराते हुए हाँ में सिर हिलाया। धरा ऋषभ के साथ चल रही थी, तभी उसने मिहिर की दी हुई घड़ी की तरफ़ देखा और कहा, ये लो, मिहिर सर ने तुम्हें कुछ दिया है। ऋषभ ने धरा के हाथ से घड़ी ली और उसे खोलकर देखते हुए कहा, ये तो बहुत महँगी है, सॉरी, मैं इसे नहीं ले सकता। धरा ने ऋषभ की तरफ़ देखकर कहा, मैं नहीं दे रही, मिहिर सर ने तुम्हें क्रिसमस का गिफ्ट दिया है, ये तुम्हें रखना चाहिए क्योंकि अगर तुम इसे वापस करोगे तो उन्हें बहुत बुरा लगेगा। ऋषभ ने धरा की तरफ़ देखकर थोड़ा सोचते हुए कहा, लेकिन मिहिर सर को कैसे पता कि मैं यहाँ हूँ? धरा ने बड़ी मासूमियत से सवाल का जवाब देते हुए कहा, मैंने बताया सर को, वो हमसे पूछ रहे थे कि इतनी रात हो गई है, क्या मैं अकेले घर जाऊँगी? तो मैंने उन्हें बता दिया कि नहीं, तुम हो मेरे साथ, इसीलिए उन्होंने तुम्हें ये गिफ्ट दिया, अब तुम इसे रख लो। ऋषभ ने थोड़ी देर कुछ सोचा और फिर वो घड़ी रख ली। ऋषभ ने धरा को उसके घर छोड़ा और फिर अपने घर चला गया। इधर रेस्टोरेंट में काव्या, आरती, ललित, निखिल और मिहिर सब आराम से बैठे हुए हैं। तभी मिहिर ने तेज आवाज़ में कहा, बहुत हो गई हँसी ठिठोली, अब थोड़ी काम की बात कर लें। सभी लोग मिहिर की बात सुनते ही काफ़ी ज़्यादा अलर्ट हो गए और काफ़ी ध्यान से बात सुनने लगे। मिहिर ने ललित की तरफ़ देखकर कहा, हाँ तो ललित और आरती, तुम लोग मुझे बताओ कि टी हाउस का बिज़नेस इस टाइम कैसा चल रहा है। जहाँ तक मेरा मानना है कि सर्दियाँ इतनी ज़्यादा बढ़ रही हैं तो बिज़नेस तो अच्छा चल रहा होगा। मिहिर की बात सुनकर ललित और आरती दोनों ने काफ़ी सीरियस होकर हाँ में सिर हिलाया और ललित ने कहा, हाँ सर, टी हाउस काफ़ी अच्छा चल रहा है, कोई भी प्रॉब्लम नहीं हो रही है, सब कुछ बिल्कुल ठीक है। मिहिर ने काव्या की तरफ़ देखा और काव्या ने मिहिर के कुछ बोलने से पहले ही अपनी बात बोल दी, सब कुछ बिल्कुल ठीक चल रहा है सर, अगर कोई प्रॉब्लम होती तो मैं सबसे पहले आपसे बात करती।
मिहिर ने काव्या की बात सुनकर हाँ में सिर हिलाया और धीरे धीरे करके सभी मैनेजर्स वहाँ से जाने लगे। जब रेस्टोरेंट में बस मिहिर, काव्या और निखिल थे तो मिहिर ने बैठे बैठे उस रेस्टोरेंट की तरफ़ देखा और उसके दिमाग में एक बात आई। उसने कहा, मुझे नहीं पता था ट्रेडिशनल खाना इतना ज़्यादा अच्छा होगा। सच में यहाँ का खाना खाकर मुझे बहुत अच्छा लगा। मैं तो ये सोच रहा हूँ कि मैं यहाँ पर पहले क्यों नहीं आया? काव्या ने मिहिर की बात सुनकर कहा, नहीं सर, आपने तो अभी सिर्फ़ इसी रेस्टोरेंट का खाना खाया है, बल्कि ओल्ड सिटी में तो कई सारे ऐसे रेस्टोरेंट्स और ढाबे हैं जहाँ पर सस्ता और अच्छा खाना मिलता है, जो इतना ज़्यादा टेस्टी होता है कि अगर कोई विदेशी वहाँ के खाने को चख लेना तो वो उनका फ़ैन हो जाए। मिहिर ने काव्या की बात सुनकर कुछ सोचा और कहा, ओल्ड सिटी में इतना अच्छा सामान और इतना अच्छा खाना मिलता है, उसके बाद भी ओल्ड सिटी के फ्यूचर में मुझे कोई प्रोग्रेस नज़र नहीं आ रही। तो क्यों ना हम ओल्ड सिटी के सारे ट्रेडिशनल खाने की एक लिस्ट बनाकर उसे ओल्ड सिटी के नाम से बेचना शुरू करें? ये कैसा रहेगा? मिहिर का आइडिया सुनकर काव्या ने अपने मन में कहा, ये सर के दिमाग में बैठे बैठे नए नए आइडियाज़ आते रहते हैं। अब इस आइडिया को लेकर भी मिहिर सर हम लोगों से ही काम करवाएँगे। अच्छा तो इसीलिए मिहिर सर ने हम सबको एक्सपेंसिव गिफ्ट्स दिए हाँ? निखिल ने मिहिर की बात सुनकर कहा, मिहिर सर, क्या आप एक खाने की कंपनी स्टार्ट करने के बारे में सोच रहे हैं? मिहिर ने हाँ में सिर हिलाते हुए कहा, वैसे ये आइडिया बुरा नहीं है, क्योंकि अभी जब मैं कुछ दिन पहले दिल्ली सिटी में था तो मैंने कई सारी वहाँ की ट्रेडिशनल डिश ट्राई की, जिन्हें लोग काफ़ी ज़्यादा पसंद करते हैं। लोग पैक्ड फ़ूड को अपनी कंपनी के नाम से बेचते हैं, जिसके लिए एडवर्टीजमेंट, टेलीविज़न एड और भी कई सारे एड भी करते हैं, जिससे उनका कल्चर भी बढ़ रहा है और उनकी ट्रेडिशनल डिशेस भी। मिहिर के दिमाग में इस टाइम अपने फ्यूचर प्लान्स के बारे में जो भी आइडियाज़ आ रहे थे, मिहिर उन सभी आइडियाज़ को काव्या और निखिल के साथ शेयर कर रहा था। निखिल ने मिहिर की बात सुनकर कहा, हाँ, ये चीज़ें ओल्ड सिटी में काफ़ी ज़्यादा है और फ़ेमस भी हैं, लेकिन फिर भी लोग यहाँ की चीज़ों को ज़्यादा अप्रिशिएट नहीं करते। इसलिए हम अगर इस आइडिया को लेकर कोई भी प्लान बनाते हैं तो हमें काफ़ी ज़्यादा केयरफुल होना होगा और इन सभी खाने के प्रोडक्ट्स को लेकर जियो कल्चरल लोगो भी बनवाने पड़ेंगे। मिहिर ने काफ़ी ध्यान से सारी बातें सुनी और हाँ में सिर हिलाते हुए कहा, हाँ, मैं अभी सिर्फ़ इस आइडिया के बारे में सोच रहा हूँ। अभी हमारे पास काफ़ी टाइम है, हम इसके बारे में आराम से सोच सकते हैं। जब हम अपने फ़ूड प्रोडक्ट को लॉन्च करेंगे तो उससे पहले हम सभी तरह के डिज़ाइन और लोगो इकट्ठा कर सकते हैं। इसलिए पैसे खर्च करने से हम नहीं घबराएँगे। जितना ज़्यादा हम प्लानिंग से काम करेंगे, हमें उतना ज़्यादा प्रॉफिट होगा। मिहिर के दिमाग में ये सारे प्लान चल रहे थे और उसने जैसे ही इन सब के बारे में निखिल और काव्या को बताया तो वो मिहिर के प्लान को सुनकर एक मिनट के लिए बिल्कुल सन्न रह गए, क्योंकि कोई भी चीज़ों को इस तरह से नहीं सोचता जिस तरह से मिहिर सोचता है। निखिल ने मिहिर की पूरी बात समझी और कहा, सर, अगर आपका ये प्लान सक्सेसफुल हो गया तो उसके बाद इस कंपनी से हमें अच्छा खासा प्रॉफिट मिलेगा और ये कंपनी बिस्ट ग्रुप की एक नई ब्रांच बन जाएगी जिससे हमें काफ़ी ज़्यादा प्रॉफिट होगा। लेकिन अगर हम आपके इस प्लान को ब्लैक माउंटेन टी के साथ जोड़ें तो ये कैसा रहेगा? क्या आपने इसके बारे में सोचा है? मिहिर ने निखिल की बात सुनकर कहा, अगर हमारा ये आइडिया काम करता है और अगर हमें इसमें प्रॉफिट होता है तो कंपनी के सभी एम्प्लॉयज़ के साथ कंपनी के।
कर रही थी, क्योंकि तुम्हें मुझे परेशान करने में बड़ा मज़ा आता है। अच्छा ये छोड़ो और ये बताओ तुमने ब्रेकफास्ट किया कि नहीं? मिहिर ने आलिया की बात का जवाब देते हुए कहा, कहाँ कोई ब्रेकफास्ट किया? अभी अभी तो सो के उठा हूँ। बस कॉफ़ी पी रहा था और तुम्हारी याद आ गई तो मैंने सोचा अगर मेरी वाइफ ही मेरे साथ होती तो हम साथ में ब्रेकफास्ट कर रहे होते। लेकिन अब तुम यहाँ पर नहीं हो तो मुझे तो ब्रेकफास्ट करने का भी मन नहीं कर रहा। आलिया ने मिहिर को छेड़ते हुए कहा,
अब बस भी करो, इतना ज़्यादा प्यार जताने की ज़रूरत नहीं है। चुपचाप फ़ोन रखो और जाकर ब्रेकफास्ट करो। चलो जाओ।
मिहिर ने आलिया की बात सुनकर कहा, कर लूँगा ब्रेकफास्ट, लेकिन अभी पहले बात तो कर लूँ। आलिया ने कहा,
मिस्टर मिहिर, अगर आपके पास कोई काम नहीं है तो क्या किसी के पास भी कोई काम नहीं है? वैसे मैं भी आज अपने कुछ पुराने फ्रेंड से मिलने जा रही हूँ, इसलिए चुपचाप कॉल कट करिए।
मिहिर ने गहरी सांस लेते हुए कहा हाँ ठीक है, जाओ तुम अपने फ्रेंड्स के साथ एंजॉय करो, मैं बाद में बात करता हूँ। मिहिर की बात सुनकर आलिया ने तुरंत कॉल डिस्कनेक्ट कर दिया और मिहिर उठकर किचन में चला गया।
उधर धरा एम्ब्रॉयडरीज में सारे वर्कर्स अपने अपने काम में लगे हुए थे और धरा हरमन के केबिन में बैठकर कल रात में उन्हीं से हुई सारी बातों को डिस्कस कर रही थी। हरमन ने धरा की बात सुनकर कहा, मैं तो जानता था कि मिहिर सर तुम्हारी तारीफ़ ही करेंगे, क्योंकि तुम जो इतनी लगन से काम करती हो। एक तरह से देखा जाए तो पूरा सेंटर तुम ही तो संभाल रही हो, क्योंकि मैं तो अपनी हेल्थ से ही परेशान हूँ और तुम्हारा ज़्यादा हाथ भी नहीं बटा सकता। बाकी मैंने सुना सबको गिफ्ट आए हैं तो मेरा गिफ्ट कहाँ है? तो क्या होगा आगे, ये जानने के लिए सुनते रहिए raeeszada, सिर्फ़ और सिर्फ़ pocket FM पर।